जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपके लिए दो टॉप टेन खबरें लाया हूँ। पहली खबर जो है दिल्ली से है। पहली खबर, रियायतों के साथ दिल्ली में 14 जून तक बड़ा lockdown, जानिए क्या खुलेगा और क्या रहेगा बंद। बाजार, मॉल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स खुलेंगे 10 बजे से रात 8 बजे तक खुलेंगे। सैंडलों की दुकान और पास पड़ोस की दुकान रोज़ाना सुबह 10 बजे से लेकर रात 8 बजे तक खुलेंगे। प्राइवेट दफ्तर अपने 50 प्रतिशत क्षमता के साथ सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खुलेंगे। के बाद सरकारी दफ्तर भी खुलेंगे। क्लास वन अफसर 100 प्रतिशत क्षमता और बाकी 50 प्रतिशत क्षमता के साथ काम करेंगे। मेट्रो 50 प्रतिशत क्षमता के साथ चलेगी। ई कॉमर्स कंपनियां घर पर सामान डिलीवर कर सकती हैं। यह सब नहीं खुलेगा। Gym, spa, salon, entertainment park, water park, public park और गार्डन, असेंबली हॉल, ऑडिटोरियम, साप्ताहिक बाजार, एजुकेशन और कोचिंग इंस्टीट्यूट, सिनेमा और थिएटर, रेस्टोरेंट और bar, barber shop, beauty parlour, swimming pool. चलते हैं दोस्तों दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर यह है कि RSS के बड़े नेता के ट्विटर हैंडल से हटा ब्लू टिक, केंद्र सरकार और ट्विटर के बीच टकराव। केंद्र सरकार और माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर के बीच टकराव बढ़ता ही जा रहा है। ट्विटर द्वारा उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू और संघ के बड़े नेताओं के ट्विटर अकाउंट से ब्लू टिक हटाने के बाद विवाद गहरा गया है। हालांकि ट्विटर ने उपराष्ट्रपति के मामले में अब यू टर्न ले लिया है। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू निजी ट्विटर अकाउंट पर ब्लू टिक वापस आ गया है। उपराष्ट्रपति के अकाउंट अनवेरीफाई करने पर सरकार द्वारा कड़ी नाराजगी जताने की बात सामने आई है।